नमस्कार, Khabro Ka Panchnama में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंशिका। हम लेकर आए हैं आपके लिए देश दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिनके विश्लेषण के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के न्यूज एडिटर राजीव कुमार। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। सुप्रीम कोर्ट की कमेटी का लगातार विरोध कर रहे किसान संगठन कांग्रेस ने भी इस कमेटी के बनाए जाने पर खड़े किए सवाल। बंगाल में मचे राजनीतिक घमासान के बीच टीएमसी नेता का बड़ा दावा, भगवा पार्टी के कई नेता जल्द होंगे टीएमसी में शामिल। ड्रग्स मामले में एनसीबी के रडार पर आए कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक के दामाद, पूछताछ के लिए बुलाया दफ्तर, अब खुलेंगे कई राज। कोरोना काल में दुनिया के लिए बड़ी उम्मीद बनकर उभरा भारत, पाकिस्तान को छोड़ सभी पड़ोसी देशों को प्राथमिकता के आधार पर देगा वैक्सीन। भारत की तारीफ कर नेपाली पीएम kp Sharma oli ने बढ़ाया दोस्ती का हाथ, चीन को हस्तक्षेप न करने की दी चेतावनी। रुक करते हैं पहली खबर का। किसानों की समस्याओं का समाधान निकालने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी का गठन किया। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का किसान संगठन लगातार विरोध कर रहे हैं। ऐसे में कमेटी गठित करने को लेकर अब राजनीति भी तेज हो गई है। कांग्रेस ने भी इस कमेटी पर सवाल खड़े किए हैं। दूसरी ओर किसान संगठनों की tractor rally पर रोक लगाने की केंद्र की मांग के ऊपर rahul Gandhi ने निशाना साधा है। rahul Gandhi ने कहा है कि मोदी सरकार को किसानों की मौत से शर्मिंदगी नहीं होती है, किसानों के ट्रैक्टर परेड से शर्मिंदगी होती है। राजीव जी, पहले तो किसान संगठन कहते हैं समाधान निकालिए, वो चाहते हैं कि कानूनों को वापस लिया जाए, इन्हें रद्द कर लिया जाए। अब जब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कमेटी गठित की गई तो उसका विरोध किसान भी कर रहे हैं, फिर विपक्ष भी कर रहे हैं। आखिर इन सब चीजों का क्या मतलब निकाला जाए?
बेसिकली अब जो कृषि कानूनों का विरोध हो रहा था उसके ऊपर अब जो पहले से ठप्पा लगाने की बात हो रही थी कि ये आंदोलन किसानों के लिए नहीं बल्कि मोदी का विरोध करने के लिए है, वो अब उसके ऊपर ठप्पा लग गया है। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में जब ये मामला गया तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले का सरकार ने समर्थन किया। सरकार के तरफ से ये कहा गया कि ये फैसला जो आया है बैलेंस्ड है और सरकार को भी इससे फैसले का समर्थन करना है और किसान संगठन है वो भी कोऑपरेट करें। लेकिन दूसरी तरफ देखिए कि जब सुप्रीम कोर्ट ने समाधान के रास्ते तलाशे, यहां तक कि इस कानूनों के इम्प्लीमेंटेशन पर रोक लगा दी, तो ऐसे में एक कमेटी बनाई गई जो कोऑर्डिनेट करे, वो रिपोर्ट तैयार करे कि आखिरकार इस जो कानून बने हैं कृषि कृषि कानून, उसके ऊपर जो विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं उसका आधार क्या है, सच्चाई क्या है, इसमें समाधान क्या हो सकता है, इसमें कितने संशोधन हो सकते हैं और सरकार के सामने भी इसके लिए कुछ प्रस्ताव रखे जाए। लेकिन अब जिस तरह से कांग्रेस और किसान संगठन एक ही भाषा बोल रहे हैं, एक ही दिशा में चल रहे हैं, उससे लगने लगा है कि ये किसानों का आंदोलन है, वो किसानों का आंदोलन नहीं है बल्कि कांग्रेस और विपक्षी पार्टी का आंदोलन है। और ये दोनों मिलके कमेटी का विरोध इस आधार पर कर रहे हैं कि कमेटी के सारे जो मेंबर हैं वो पहले किसी न किसी स्तर पर कृषि कानूनों का समर्थन कर चुके हैं, लेकिन ये नहीं देखते हैं ये लोग कि ये मेंबर जो कृषि कानूनों का थोड़ा समर्थन कर रहे थे वो ये भी कहते नजर आए हैं कि इन कानूनों में थोड़ा संशोधन होना चाहिए ताकि किसानों को भी प्रोटेक्शन मिल सके। तो अब जो बैलेंस्ड अप्रोच इन लोगों ने अपनाया उससे इनको विरोध है। इनको लग रहा है कि वैसे वामपंथियों को सिर्फ इस कमेटी में शामिल किया जाना चाहिए था जो पहले से ही ये तय करके बैठे हैं कि कृषि कानूनों को वापस लिया जाना चाहिए। अब ये समझ में आने लगा है, लोगों को भी समझ में आ गया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पूरे हिंदुस्तान के लोग इस बात को समझने लगे हैं कि अब यह आंदोलन फर्जी का आंदोलन है, किसानों का नहीं बल्कि राहुल गांधी और सोनिया गांधी की पार्टी का आंदोलन है। विपक्षी पार्टियों का एक ही मकसद है कि किसी भी तरह से मोदी सरकार को एक बार झुका दिया जाए।
चलिए अब रुक करते हैं अगली खबर का। चुनाव से पहले बंगाल में राजनीतिक घमासान तेज हो गया है। mamata banerjee के पार्टी के नेताओं के बीजेपी में शामिल होने के बाद अब टीएमसी ने बड़ा दावा किया है। पश्चिम बंगाल के खाद्य और आपूर्ति मंत्री ने दावा किया है कि बीजेपी के छह से सात सांसद टीएमसी के संपर्क में हैं। उन्होंने कहा है कि जल्द ही भारतीय जनता पार्टी की ये सांसद ममता दीदी की शरण में आकर टीएमसी की सदस्यता ग्रहण करेंगे। राजीव जी, जैसा कि अभी तक हम देखते आ रहे हैं, mamata banerjee की पार्टी का वजूद लगभग बंगाल से अब खत्म होता दिखाई दे रहा है, तो क्या उस मुद्दे से भटकाने के लिए अब इस तरह के दावे mamata banerjee के मंत्री कर रहे हैं?
mamata banerjee के मंत्री जो दावे कर रहे हैं, पहले उसकी सच्चाई देखना पड़ेगा कि वो कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के नेता नहीं बल्कि भाजपा के सांसद, और उसमें भी भाजपा पिछले चुनाव में 18 सांसद हुए पश्चिम बंगाल से भारतीय जनता पार्टी के। अब उसमें से 6-7 सांसद भाजपा के जो हैं वो टीएमसी में शामिल होंगे, ये दावा है। और ऐसे दावा की सच्चाई को समझने के लिए सामान्य तरीके से सोचना चाहिए कि कोई भी अगर पार्टी छोड़ता है तो उसके पीछे कुछ इंटरेस्ट होता है और कुछ विरोध होता है। एक तरफ तो भारतीय जनता पार्टी पश्चिम बंगाल में धीरे-धीरे उभरते हुए अब पूरी तरह से उभर चुकी है। चुनाव आते आते भारतीय जनता पार्टी के सामने mamata banerjee पूरी तरह से सरेंडर कर देंगे। अब दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी की केंद्र में सरकार है, टीएमसी एक क्षेत्रीय पार्टी है जो पश्चिम बंगाल से बाहर जिसकी कोई औकात नहीं है। ऐसे में अगर टीएमसी में जाकर भारतीय जनता पार्टी के सांसद को कुछ मिलेगा तभी तो जाएंगे। तो ये स्पष्ट तौर पर ये कहना है कि ये टीएमसी के नेता जो बोल रहे हैं उसके पीछे का एकमात्र कारण यही है कि वो भारतीय जनता पार्टी के अंदर एक ऐसे भगदड़ मचाने की कोशिश में लगे हैं जिसका का प्रभाव टीएमसी पर पड़े और टीएमसी के जो कमजोर नेता हैं, जिनको लगने लगा है कि अब इस चुनाव में भाजपा की जीत होगी तो हम उसके तरफ जाएं, उसको रोकने की कोशिश करें। एक एक साइकोलॉजी होती है कि सामने वाले के ऊपर दबाव बनाओ ताकि उनको कंफ्यूज हो जाए वो, और कंफ्यूजन में वो कहीं और जा न सके, उनके लिए यहीं पर रास्ता बने रहे। तो टीएमसी का पूरा खेल है जो खत्म हो चुका है और इसी का जो सामने दिखाई पड़ रहा है कि टीएमसी ऐसे अनर्गल वादे कर रही है, दावे कर रही है जिसका कोई आधार है ही नहीं।
जी चलिए रुक करते हैं अगली खबर की ओर। Mumbai में ड्रग्स मामले को लेकर एनसीबी की जांच तेज होती जा रही है। इस मामले में अब तक बढ़ चढ़कर बोलने वाले कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक के दामाद भी एनसीबी के रडार पर आ गए हैं। 200 किलो ड्रग्स जब्त करने के मामले में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो नवाब मलिक के दामाद समीर खान को पूछताछ के लिए समन भेज चुका है और उन्हें पूछताछ के लिए बुलाया गया है। एनसीबी का कहना है कि समीर खान और करण सजनानी के बीच बीस हजार रुपए का लेन देन हुआ था और ट्रांजैक्शन गूगल पे के जरिए किया गया था। राजीव जी, अब तक नवाब मलिक काफी बढ़ चढ़कर बोलते आए, भारती की गिरफ्तारी पर भी उन्होंने सवाल उठाए थे, अब उनके खुद के दामाद भी एनसीबी के शिकंजे में आ गए हैं।
बिल्कुल, अब जो महाराष्ट्र का जो पूरा खेल है अब धीरे-धीरे समझ में आने लगा है। अब लोगों को भी ये समझ में आने लगा है कि महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे की सरकार में जो दूसरी सहयोगी पार्टी है यानी एनसीपी और कांग्रेस, ये सारे महाराष्ट्र के जो नेता हैं सरकार में रहने वाले, वो सब एनसीबी के एक्शन से इतने डरे हुए क्यों थे। और ये लोग बार-बार सुशांत सिंह राजपूत के मामले में, अर्नब गोस्वामी, गोस्वामी के मामले में बार-बार ये क्यों इन लोगों के ऊपर दबाव डालने की कोशिश कर रहे थे। ये नवाब मलिक वही हैं जिन्होंने अर्नब गोस्वामी के बारे में कहा था कि ये इनका ऐसी स्थिति कर देंगे कि वे आत्महत्या करने के लिए मजबूर हो जाएं। ये वही नवाब मलिक हैं जिन्होंने सुशांत सिंह राजपूत के मामले में भी कई बार ऐसे बयान जारी किए थे। एनसीपी के बड़े नेता हैं, शरद पवार के चहेते माने जाते हैं, और अब जब उनका दामाद खुद फंसा हुआ है और एनसीबी ने जिस तरह से समन भेजा, वो अब पूछताछ होगी या वो लंबे अंतराल में जाएंगे, कई बार उनसे कई दौर के पूछताछ होगी और फिर धीरे-धीरे ये राज खुलना शुरू होगा। अभी तक तो जो एक्टर एक्ट्रेस वहाँ पर सेलिब्रिटी हैं उनके यहाँ छापे पड़ रहे थे, उनका ड्रग कनेक्शन सामने आ रहा था। अब धीरे-धीरे महाराष्ट्र का पॉलिटिकल कनेक्शन जो है ड्रग माफियाओं के साथ वो भी सामने आएगा और उसमें एनसीपी, उसके साथ-साथ शिवसेना के भी नेता फंसने वाले हैं। उसकी शुरुआत है ये। और नवाब मलिक के माध्यम से वो नवाब मलिक के रास्ते धीरे-धीरे अब एनसीपी के कुछ और नेताओं का नाम आएगा। उसके साथ ही शिवसेना जो पहले से ही डरी हुई है क्योंकि उनका अंडरवर्ल्ड के साथ कनेक्शन और ड्रग्स के साथ कनेक्शन, वो पूरा जो रैकेट है Mumbai में और Mumbai से जो शिवसेना को पैसा मिलता है, फंडिंग होती है, वो सारे कनेक्शन अब धीरे-धीरे सामने आएंगे। इसलिए अब नवाब मलिक की बोलती बंद हो गई है।
आइए नजर डालते हैं अगली खबर पर। भारत में 16 जनवरी से टीकाकरण अभियान शुरू किया जाएगा। कोरोना काल में भारत दुनिया के लिए बड़ी उम्मीद के रूप में सामने आया है। ऐसे में कई देशों ने corona vaccine के लिए सरकार के स्तर पर बातचीत की है, जबकि कई देशों ने सीधे वैक्सीन निर्माताओं को ऑर्डर दिया है। ऐसे में पाकिस्तान को छोड़कर सभी पड़ोसी देशों बांग्लादेश, भूटान, Nepal, श्रीलंका व अफगानिस्तान आदि को प्राथमिकता के आधार पर वैक्सीन दी जाएगी। राजीव जी, आखिर किस तरह से भारत बाकी देशों को वैक्सीन पहुंचा पाएगा, क्योंकि भारत की भी आबादी काफी है, यहाँ पर भी काफी केसेस हैं, तो किस तरह से दूसरे देशों में भारत वैक्सीन पहुंचा पाएगा?
भारत है जो दूसरे देशों में वैक्सीन पहुंचाएगा, इसके पास संसाधन है, दो-दो कंपनियां लगी हुई है और मास पैमाने पर यहाँ वैक्सीन बनाया जाएगा। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि ये वैक्सीन पड़ोसी देशों को दिया जाना है और वो वैक्सीन जो पड़ोसी देशों को दिया जाएगा उसमें पाकिस्तान शामिल नहीं होगा। तो पाकिस्तान शामिल नहीं होगा, इसका एक बड़ा प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान से को तो ऐसे भी सप्लाई नहीं किया जाना था। लेकिन जो रिपोर्ट सामने आ रहे थे उसमें ये बात सामने आ रही थी कि पाकिस्तान ये कोशिश कर रहा है कि भारत से वैक्सीन दुबई जाए और वहां से पाकिस्तानी कंपनियां उसको लेकर जाए, क्योंकि डायरेक्ट तो पा-, पाकिस्तान जाना नहीं था। और दूसरी तरफ इस साजिश के ऊपर अब भारत ध्यान देगा और भारत को जो दुबई जाने वाले वैक्सीन हैं, वहां से जो पाकिस्तान जाना है उसके ऊपर भी कड़ी नज़र रखी जाएगी। दूसरी तरफ पड़ोसी देशों को वैक्सीन देकर भारत ने एक तरह से चीन को अलग थलग कर दिया है। तो ये वैक्सीन की जो डिप्लोमेसी है उससे पाकिस्तान और चीन दोनों को साधा गया है। एक तरफ पाकिस्तान को तो दूसरे तरफ चीन, जिसके ऊपर धीरे-धीरे विश्वास देशों का खत्म होता जा रहा है और भारत के पड़ोसी देशों से चीन ज़्यादा नज़दीकी बनाने की कोशिश करता है ताकि समय आने पर वो भारत के खिलाफ इन देशों का इस्तेमाल कर सके। लेकिन पिछले कुछ समय से अगर 4-5 सालों को देखें, जो भारतीय डिप्लोमेसी है, भारत की कूटनीतिक है, वो इस दिशा में जा रही है कि सबसे पहले पड़ोसी देशों को अपने साथ रखा जाए। और इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने काफ़ी काम किया है, जिससे श्रीलंका भी भारत के साथ आया, Nepal भी आया, भूटान, म्यांमार, सारे देश हैं जो पड़ोसी देश, वो भारत के पक्ष में अभी दिखाई पड़ रहा है। और वैक्सीन से जो पड़ोसी देशों को दिया जाएगा, उससे एक तरफ चीन की विश्वसनीयता खतरे में पड़ेगी और दूसरा तरफ भारत का इन देशों पर प्रभाव बढ़ेगा, जिससे चीन को काफी नुकसान होने वाला है।
जी, रुक करते हैं अगली खबर का। चीन को अब Nepal से भी बुरी तरह लताड़ पड़ी है। Nepal की आंतरिक राजनीति में चीन के बढ़ते दखल के बाद देश के प्रधानमंत्री kp Sharma oli ने चीन को सख्त चेतावनी दी है। ओली ने कहा कि हमें अपनी आजादी पसंद है और हम दूसरों के आदेशों को नहीं मानते हैं। Nepal अपने मामलों में स्वतंत्र होकर फैसला करता है। ओली ने एक तरफ जहां चीन को सख्त संदेश दिया है, वहीं भारत की तारीफ करके दोस्ती का हाथ बढ़ाया है। राजीव जी, आखिर अब भारत और Nepal के सुधरते रिश्तों के बाद चीन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा?
चीन तो पूरी तरह से Nepal में नंगा हो गया है। अगर पिछले छह महीनों को देखें, जब कोरोना के समय में चीन ने Nepal का इस्तेमाल भारत के खिलाफ करना शुरू किया था, उस समय kp Sharma oli भी चीन की चाल को समझ नहीं पाए थे और उन्होंने भारत के साथ संबंध खराब कर लिए। तीन क्षेत्रों के ऊपर दावा कर दिया, लिम्पियाधुरा, काला पानी और लिपुलेख का जो क्षेत्र है भारत का, उन तीन क्षेत्रों पर उन्होंने दावा किया और Nepal का एक नया नक्शा आया। लेकिन धीरे-धीरे ओली को समझ में आने लगा कि चीन केवल भारत के खिलाफ Nepal का इस्तेमाल नहीं करेगा, बल्कि Nepal को भी हड़प लेगा। एक तरह से Nepal के कई क्षेत्रों पर चीन धीरे-धीरे अपना दावा कर रहा था और ये रिपोर्ट्स जब Nepal में आई तो उसके बाद kp Sharma oli भी समझने लगे कि चीन के साथ दोस्ती खतरनाक हो सकता है। उसके बाद ओली ने भारत के साथ संबंध बेहतर करने की कोशिश शुरू की, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बातचीत की और उसके बाद भारत और Nepal के बीच कई दौर की बातचीत हुई, जिसमें विदेश मंत्री, विदेश सचिव और उसके साथ-साथ भारतीय सेना प्रमुख भी Nepal गए। तो संबंध जब मजबूत होने लगा तो चीन फिर से साजिश करने लगा और ओली के विरोधियों को, जो Nepal की कम्युनिस्ट पार्टी में ओली के विरोधी हैं, उनके साथ साठगांठ करने लगा, जिसका परिणाम यही हुआ कि ओली को प्रधानमंत्री का पद छोड़ने की नौबत आ गई और इसलिए उन्होंने पूरी तरह से संसद को भंग कर दिया, चुनाव की घोषणा करवा दी और उसके बाद भी चीन है जो वहां के कम्युनिस्ट पार्टी के नेताओं से मुलाकात करता रहा, राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी से मुलाकात किया, चीन के प्रतिनिधिमंडल गए। तो अब ओली को पूरी तरह से ये विश्वास हो गया है कि चीन के साथ संबंध बनाने का मतलब है कि अपने राजनीतिक कैरियर को भी खतरे में डालना और Nepal को भी खतरे में डालना। तो अब kp Sharma oli को सारी स्थितियों का पता चल गया है। वो समझने लगे हैं कि चीन न केवल Nepal का इस्तेमाल भारत के खिलाफ करने वाला है, बल्कि Nepal को भी हड़पने वाला है, Nepal को भी बर्बाद करके छोड़ देगा। और अगर चीन के साथ दोस्ती बनाए रखे तो ओली समझने लगे हैं कि उनका राजनीतिक करियर भी खराब होगा और Nepal भी बर्बाद हो जाएगा। इसलिए अब भारत के साथ दोस्ती को और मजबूत करना चाहते हैं और इस बार तो उन्होंने चीन को कड़े शब्दों में संदेश दे दिया है, चेतावनी जारी कर दी है कि अगर Nepal के मामलों में चीन हस्तक्षेप करता रहा तो इसका परिणाम बहुत बुरा होगा। और बहुत बुरा होने का मतलब है कि Nepal से सारे राजनयिक संबंध भी खत्म किए जा सकते हैं, ये kp Sharma oli ने कहा है।
बिल्कुल राजीव जी, देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों पर हमारे साथ आपके विश्लेषण के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
Khabro Ka Panchnama में आज इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।